ने साल 2018 और 19 में कश्मीर पर पाकिस्तान की भाषा बोलना शुरू किया और फिर भारत ने मलेशिया से पाम ऑयल की आयात रोक दी। महीने भर के अंदर में मलेशिया औकात पर आ गया। लेकिन क्या प्रधानमंत्री मोदी ने कुछ ऐसा ही किया है? स्क्रीन पर एक वीडियो देख रहे हैं आप और इस वीडियो को जारी करने के बाद कहा जा रहा है कि ये सीधे सीधे मालदीव पर एक सबसे बड़ा चोट है। लेकिन मालदीव आखिर पीएम मोदी के इस वीडियो से मालदीव का क्या कनेक्शन है, जानेंगे। मालदीव की बर्बादी क्या तय हो रही है और मालदीव को भी क्या मलेशिया वाली सजा मिलेगी। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक समय था मलेशिया, तुर्की और पाकिस्तान ने तिकड़ी बना ली थी और इस तिकड़ी में भारत के ऊपर टारगेट किया गया था। कश्मीर के मामले में इस तिकड़ी ने झंडे गाड़ने के संकल्प ले लिए थे, लेकिन जैसे ही झंडे गाड़ने के ये संकल्प लिए, भारत ने क्या किया, मलेशिया से पाम ऑयल खरीदना ही बंद कर दिया। अब पैसे की जो चोट होती है ना, वो बहुत बड़ी होती है। मैं चाहती हूँ कि पीएम मोदी का ये वीडियो आप जरूर देखें। अब इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या समझ में आया? यहाँ पीएम मोदी लक्षद्वीप पहुंचे हैं और लक्षद्वीप पहुंचकर यहाँ पर इन्होंने लगभग सारे पर्यटन वाले काम किए हैं। यहाँ पर इन्होंने साल 2024 की शुरुआत में लक्षद्वीप के यात्रा के साथ बहुत सारी चीजें एक साथ कर दी है। केरल के तट से दूर लक्षद्वीप सागर में 36 एटोल और मूंगा चट्टानों का एक उष्णकटिबंधीय द्वीप समूह का प्रधानमंत्री मोदी ने दौरा किया है। मलयालम और संस्कृत में लक्षद्वीप नाम का अर्थ होता है एक लाख द्वीप। शांत समुद्र तट, नीला पानी, सफेद रेत, मिलनसार लोग और अत्यधिक व्यवसायीकरण के कारनामों से संरक्षित प्रकृति इसे भारत की सबसे खूबसूरत जगहों में से एक बनाती है। भारत से भारी संख्या में लोग पर्यटन के लिए मालदीव जाते हैं। भारत से हर साल करोड़ों रुपए मालदीव में टूरिज्म के नाम पर जाता है। तो क्या पीएम मोदी ने लक्षद्वीप जाकर भारतीय लोगों को एक संदेश दिया है? जो मजा मालदीव में है वही मजा लक्षद्वीप में है। दरअसल आपको बता दें, एक चीज हुई थी 2021 में जब महामारी की वजह से भारत के पर्यटन सेक्टर पर गंभीर असर पड़ा। उस वक्त भारतीय प्रधानमंत्री मोदी ने ट्विटर पर सभी से जम्मू कश्मीर में जबरवान रेंज के तलहटी में स्थित ट्यूलिप गार्डन का दौरा करने और केंद्र शासित प्रदेश के लोगों के गर्मजोशी भरे आतिथ्य का आनंद लेने का आग्रह किया। और पीएम मोदी के अपील के बाद कश्मीर ट्यूलिप पर पर्यटकों की बाढ़ आ गई थी और कश्मीर के पर्यटन सेक्टर में उछाल आ गया। ऐसा लगता है जैसे कि साल 2024 की शुरुआत में पीएम मोदी ने इस बार लक्षद्वीप के लिए भी ऐसा ही किया है। यहाँ पर ये पहुंचे, यहाँ पर इन्होंने पर्यटन के पूरे सीन दिखाए। लक्षद्वीप भी धरती का स्वर्ग हो सकता है, पर्यटकों के लिए एक मज़ेदार जगह बन सकता है। वैसे आपको बता दें, आंकड़ों से पता चला है कि लक्षद्वीप में 2022 में एक लाख विदेशी यात्री आए। ये रिकॉर्ड 2021 में पिछली संख्या केवल 4000 से ज़्यादा है। जब लक्षद्वीप की बात आती है तो घरेलू पर्यटक भी बहुत कम आते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी की यहाँ पर सफ़ेद रेत पर चलते हुए विशाल नीले समुद्र के सामने एक समुद्र तट पर आराम करते हुए तस्वीरें भारत में वायरल हो गई है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, गूगल खोजों में भारी वृद्धि हुई है। बुधवार को जब प्रधानमंत्री मोदी द्वीप पर थे तो भारत में भारी संख्या में लोग नए यात्रा गंतव्य को गूगल करने में व्यस्त हो गए थे। लोगों में अचानक लक्षद्वीप को जानने की दिलचस्पी काफ़ी बढ़ गई और लोगों ने लक्षद्वीप कैसे जाएं इसे खोजने की काफ़ी दिलचस्पी बढ़ी। बुधवार को लक्षद्वीप भारत में गूगल पर नौवां सबसे ज़्यादा खोजा जाने वाला शब्द था। बुधवार को पचास हजार से ज़्यादा गूगल सर्च लक्षद्वीप को लेकर किया गया। मोदी कोच्चि लक्षद्वीप द्वीप समूह सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर कनेक्शन का उद्घाटन करने और कई विकासात्मक परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित करने के लिए 2 और 3 जनवरी को लक्षद्वीप में थे। अपने प्रवास के दौरान उन्होंने द्वीप की सुंदरता का आनंद लिया और यात्रियों से इसे देखने का आग्रह किया। तो क्या मालदीव की जगह अब लोग लक्षद्वीप की तरफ रुख करेंगे? आपको बता दें, आपके मन में अगर ख्याल होगा कि ये सब कुछ करने से क्या होगा, तो ये आंकड़े आपको समझा देंगे क्या होगा। सबसे पहली बात ये होती है कि जो मालदीव के राष्ट्रपति हैं वो एक के बाद एक भारत के साथ कई प्रोजेक्ट को कैंसिल कर रहे हैं और साथ ही साथ ऐसा लग रहा है जैसे इनके रिश्ते चाइना के साथ काफ़ी बढ़ते जा रहे हैं। पहली बार ऐसा हो रहा है कि ये भारत आने के बजाय तुर्की पहुंचे, तुर्की से अब सेकंड वो चाइना पहुंच रहे हैं, लेकिन भारत नहीं पहुंच रहे हैं। चाइना के साथ रिश्ते बढ़ने का संकेत दिख रहे हैं और मालदीव को अगर चोट देना है तो मालदीव को कहाँ पे चोट दे सकता है भारत। अभी सोशल मीडिया पर पीएम मोदी की ये तस्वीरें खूब वायरल हो रही हैं और इसका असर आपको देखने को मिलेगा। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, मालदीव दुनिया के बड़े देशों में है चौथी बार जहां पर दुनिया भर के लोग आना चाहते हैं। और आपके मन में ख्याल होगा कि अच्छा, दुनिया भर के लोग जब यहाँ आना चाहते हैं तो एक भारत के लोग नहीं जाएंगे तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा। भारत के लोगों के लिए मालदीव ने टूरिस्ट वीज़ा फ्री रखा हुआ है नब्बे दिनों के लिए।
अब इससे समझ में आ रहा होगा कि भारत से उनको कितना फ़ायदा है। नहीं समझ में आया तो इस लिस्ट को देखिए, आप समझ में आ जाएगा। यहाँ पर पिछले साल का रिकॉर्ड था और इस रिकॉर्ड में टॉप के टूरिस्ट कहाँ-कहाँ से आए थे मालदीव, वो भी देख लीजिए आप। रूस से आए थे करीब दो लाख टूरिस्ट और दूसरे नंबर पर भारत से भी आए थे दो लाख टूरिस्ट। चाइना एक लाख चौरासी, यूके एक लाख उनचास, जर्मनी एक लाख उनतीस, इटली एक लाख छः, अमेरिका इकहत्तर, फ्रांस छियालीस, स्पेन उनचालीस। भारत के जो ये दो लाख टूरिस्ट हैं, ये अगर मालदीव न जाकर लक्षद्वीप जाने का आयोजन करने लगते हैं तो समझ लीजिए कि मालदीव को एक अच्छा झटका मिलेगा। अब मालदीव की इकोनॉमी में टूरिज्म का क्या हाथ है, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। मालदीव के जीडीपी का 28 प्रतिशत टूरिज्म से आता है। 60 प्रतिशत मालदीव का फॉरेन एक्सचेंज रिसिप्ट टूरिज्म का होता है और इसे और ज़्यादा बढ़ाना चाह रहा था मालदीव। तो कहा जा रहा है कि अब इसका असर देखने को मिलेगा। यहाँ पर पीएम मोदी ने कुछ भी ऐसा नहीं कहा है कि मालदीव न जाकर आप लक्षद्वीप जाओ, लेकिन अभी सोशल मीडिया पर आप अगर देखेंगे तो सोशल मीडिया पर ये बुरी तरीके से वायरल हो रहा है, जिसमें लक्षद्वीप को लेकर बार-बार ढूंढा जा रहा है कि आखिर ऐसी कौन सी जगह है। और एक बड़ी बात मुझे लगी कि सत्तर साल प्लस का एक बंदा ये सारे एडवेंचर करके कोशिश कर रहा है कि अपने देश को शक्तिशाली बनाया जाए, चाहे हर सेक्टर में हो। ये देखकर मुझे बड़ा ही अच्छा लगा। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।